नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे Daily Current Affairs में 1 जुलाई 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPSI, Delhi police and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग अवेयरनेस के लिए भी यह हेल्प करेगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं आज के नेशनल अफेयर्स में। पहली खबर है Jammu and Kashmir government ends 149 year old Darbar move. तो जम्मू कश्मीर में एक सौ उनचास साल पुरानी Darbar Move प्रथा को खत्म कर दिया है। यहां पर पिक्चर में आप देख रहे होंगे वहां के उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा जी, जिन्होंने यह निर्णय लिया है। पहले यहां पर दो राजधानियां, यानी जम्मू कश्मीर में जम्मू और श्रीनगर में राजधानी दोनों हैं, ये आपको पता ही है। तो Darbar Move के खत्म होने पर हर साल लगभग 200 करोड़ रुपए की बचत होगी, ऐसा मानना है। तो इस प्रशासनिक सुधारों में यह कड़ी में एक और कह सकते हैं एक पॉइंट जुड़ जाता है कि 149 ईयर ओल्ड इस प्रथा को समाप्त किया गया। This decision government offices will now function normally at both Jammu and Srinagar. तो इस फैसले के बाद अब जम्मू और श्रीनगर दोनों जगहों पर सामान्य रूप से सरकारी ऑफिस कार्य करेंगे। तो इस तरह से जो राजभवन, सिविल सचिवालय, सभी प्रमुख विभागों को Darbar Move के तहत जम्मू कश्मीर श्रीनगर के बीच सर्दी और गर्मी के मौसम में जो ट्रांसफर होते रहते थे, अब ऐसा नहीं हुआ करेगा। सब इस पर जो है इसको डिजिटल तरीके से सारा ऑनलाइन अब डेटा तैयार किया जाएगा, क्योंकि एक बार राजधानी के शिफ्ट होने में 110 करोड़ रुपए का खर्च आता था। अब बात आती है, आप लोगों के मन में विचार उठ रहा होगा कि ये Darbar Move है क्या। तो the capital of Jammu and Kashmir also changes every 6 month with the change of season. यानी जैसे ही मौसम बदलता था राजधानी बदल जाती थी। तो 6 महीने श्रीनगर राजधानी हुआ करती थी और 6 महीने जो है जम्मू। तो इस तरह से on changing the capital all the arrangement for necessary offices, civil secretariat आदि were taken from Jammu to Srinagar and Srinagar to Jammu. तो इसमें काफी पैसा खर्च होता था। हालांकि इसी प्रक्रिया को हम Darbar Move कहते हैं। और यह जो है आज से नहीं 1872 से डोगरा शासक, डोगरा वंश के राजा हरि सिंह भी थे, तो गुलाब सिंह ने शुरू किया था। बाद में हरि सिंह इसके पूर्वज, मतलब गुलाब सिंह महाराजा हरि सिंह के पूर्वज थे। और at the time of Hari Singh Jammu and Kashmir became a part of India. याद हो तो जब पूरे रियासतों का विलय किया जा रहा था तो उस समय जम्मू कश्मीर से यही पूछा गया कि आप पाकिस्तान में रहना पसंद करेंगे या भारत में रहना पसंद करेंगे। तो डोगरा वंश के राजा हरि सिंह का यही कथन था कि हम एक स्वतंत्र राज्य के रूप में रहना चाहते हैं। लेकिन 1947 में सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने जब सारी रियासतों का विलय कर रहे थे तो जम्मू कश्मीर मानने को तैयार नहीं था, जूनागढ़ भी था, हैदराबाद रियासत भी थी, तो इन तीनों में अलग-अलग प्रोसेस के द्वारा इन्हें अपने में मिलाया। जैसे कि जम्मू कश्मीर में उसी समय पाकिस्तानी कबायलियों ने आक्रमण कर दिया, तो ऐसे में राजा हरि सिंह भारत से संपर्क किए और फिर भारत के प्रधानमंत्री ने निर्णय लिया और सरदार वल्लभ भाई पटेल रातों रात वहां सेनाएं भेजी। हालांकि उन्होंने ये कहा कि हम आपकी मदद क्यों करें, तब उन्होंने विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया। इसीलिए कहा जाता है जम्मू कश्मीर का विलय कैसे हुआ था, इंस्ट्रूमेंट बाय एसेशन उसे कहते हैं। याद रखेंगे, विलय पत्र पर हस्ताक्षर के द्वारा। और इस तरह से जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग बना। उस समय हरि सिंह का शासन हुआ करता था। अब बढ़ते हैं, Nagaland declare as a disturbed area for 6 more month under AFSPA। तो ये दोस्तों AFSPA जो यह कानून है यह फिर से नागालैंड में, हालांकि नागालैंड में दशकों से यह कानून लगातार जारी है। तो इस तरह से the entire area of the state of Nagaland has been declare a disturbed area for 6 more month under the arm force special power act, इसी को AFSPA कहते हैं, AFSPA के अंतर्गत 6 महीने और एक्सटेंड कर दिया गया है और यह दिसंबर तक लागू रहेगा। Under AFSPA security forces have the right to conduct operations anywhere and arrest anyone without a warrant. यानी यह कानून 1958 में लाया गया था। इसके तहत, इस अभियान के तहत किसी को भी बिना वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता है। आर्टिकल 22 का यहां पर उल्लंघन नहीं माना जाएगा। The government is of the view that the entire region of the state of Nagaland is in such disturbed and dangerous condition that the use of armed force is necessary. In such a situation, it has been declared a disturbed area for 6 more months. इसीलिए इसको 6 महीने के लिए अशांत क्षेत्र और घोषित कर दिया गया। The, the notification issued said that in exercise of the power conferred under section 3 of the AFSPA 1958, the central government declared the entire area of the state of Nagaland as a disturbed area for a period of 6 more months with effect from 30 June 2021. यानी कल से ही यह प्रभाव में आ गया। और एक तरह से ध्यान रखेंगे, इस तरह से नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में इसे लगाया जाता है, जम्मू कश्मीर में भी लगाया गया, इसको जो है AFSPA याद रखेंगे। तो इस तरह से यह 1958 में आया था। अब बढ़ते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स में। India ranks in top 10 in global cyber security index.
इसको सी याद रखेंगे, इसको जीसीआई कहेंगे, ग्लोबल सिक्योरिटी या साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में भारत 10वें स्थान पर आ गया है, यानी 37 India has made it up the top 10 in Global Cyber Security Index 2020 by ITU, moving up 37 place to rank as the 10th best country in the world on K cyber safety parameter. The India has achieved this feat by fulfilling K cyber security standard. और दोस्तों, जैसा कि डिजिटल इंडिया को 6 साल हो गए और उसी के एक दिन पहले यह रैंक जारी की गई है। तो America top the list in term of cyber security, America इसमें प्रथम स्थान पर है। It is followed by the Britain and Saudi Arabia in second place, while Estonia is in third place. तो एस्टोनिया यह याद रखेंगे बाल्टिक स्टेट है, इसे बाल्टिक देश कहा जाता है, बाल्टिक सी सुना होगा, यूरोपियन कंट्री है। एस्टोनिया, लाटविया एंड लिथुआनिया सुना होगा। तो इस तरह से वह तीसरे स्थान पर है। और underlining its commitment to cyber security, India has secured the fourth position in the Asia Pacific region, यानी एशिया प्रशांत क्षेत्र में भारत का चौथा स्थान है। और the GCI revolves around the ITU Global Cyber Security Agenda and its 5 pillar. इसके 5 पैरामीटर हैं, कौन-कौन से? Legal, technical, organizational, capacity building and cooperation. For each of these pillar, questions were developed to assess commitment. The performance is the aggregated into a composite score. India is total of 97.5 point out of a possible maximum of 100 point. यानी 100 अंकों में कुल 97.5 अंक अर्जित किया हमारे देश ने। तो India has consistently worked on all 5 pillar over the years, resulting in a significant improvement in its ranking in the Global Cyber Security Index. तो इस तरह से इन पांचों स्तंभों पर भारत ने लगातार का, काम किया और जिसका कारण यही है कि आज भारत 10वें स्थान पर आ गया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, इजराइल मेड सच टेक्नोलॉजी, एक ऐसी तकनीक इजराइल ने ईजाद की है that soldiers will become invisible. उनके सोल्जर देख रहे हैं ना, पत्थरों की भांति दिखेंगे, यानी जैसे लगेगा कि कोई पहाड़ पर्वत पत्थर का टुकड़ा रखा है। तो Israel's defence ministry in collaboration with the country's own company Polaris Solution has created such a Wonderful hiding technology that will make Israeli soldiers virtually invisible. By using this camouflage, Israeli soldiers will look like stone in appearance, यानी पत्थर की तरह नजर आएंगे और इन्हें आसानी से पहचाना नहीं जा सकेगा। और इस टेक्नोलॉजी का नाम क्या किया दिया गया है? This technology is named Kit 300 and it uses a concealing thermal visual material made of metals, microfibers and polymers. यानी इस तकनीक को किट 300 नाम दिया गया है। इसमें थर्मल विजुअल मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। इसमें जो मेटल्स, माइक्रोफाइबर एंड पॉलीमर का यूज किया गया है। It will not be easy for Israeli soldiers to recognize it. This material can be turned into a light stretcher. When wearing it, Israeli soldier will not be recognized by the help of human eyes and thermal imaging equipment. यानी कह सकते हैं इसको जो है कि आसानी से पहचान नहीं हो पाएगी और इस मटेरियल को एक हल्के स्ट्रेचर में तब्दील किया गया है और Israeli soldier will be able to either wrap और combine this state of art camouflage cover, cover to make it look like a mountainous terrain. इसको कहेंगे पहाड़ी इलाके की तरह यह नजर आएंगे। और ये जो शीट है इसका वजन 500 ग्राम होगा और इसे एक गट्ठर के रूप में मोड़ा जा सकता है। The Israeli army has tested it and now it is being inducted into the army. इसे सेना में शामिल किया जा रहा है। Now this company is considering giving this technology to America and Canada, यानी अपनी इस तकनीक को ट्रांसफर करेगा अमेरिका और कनाडा को करने का यह विचार कर रहा है। अब बढ़ते हैं इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी सेक्शन में। तो what is the relationship between forest fire and cloud burst incident, scientist find out. यानी जंगल की आग और बादल फटने की घटनाओं में क्या संबंध है, वैज्ञानिकों ने पता लगाया है। तो वैज्ञानिकों ने यह पता लगाया है कि जंगल की आग और बादल फटने की घटना, आप लोग अक्सर देखते होंगे पहाड़ी, खासकर उत्तराखंड में बादल फटने की घटना अक्सर सुनाई देती है। क्लाउड बस्टिंग अक्सर यह देखा जाता है, खासकर यह मानसून के समय में और ज्यादा तीव्र हो जाता है, प्री मानसून के समय में भी यह रहता है। तो इस तरह से यह वैज्ञानिकों ने पता लगाया है with the research of expert from Hemvati Nandan Bahuguna Garhwal University and IIT, accurate assessment of climate change, weather changes, cloud burst and other events can now be done beforehand. यानी कह सकते हैं कि समय से पूर्व सटीक आकलन किया जा सकेगा आग लगने की घटना, जलवायु परिवर्तन, बादल फटने की घटना, इन सब का। तो the research was carried out in collaboration with the climate change programme division, department of science and technology.
दोस्तों it has been publish in the journal atmospheric environment. यह जो पता लगाया है इसे एटमॉस्फेरिक एनवायरनमेंट जर्नल में प्रकाशित किया गया है। Professor of civil engineering department of IIT S N Tripathi, professor Garhwal university Alok Sagar Gautam and his team conducted the study in different region of the Himalayas between August 2018 and 19. This study was conducted in three ways. यानी इसको जो यह जो अध्ययन किया गया है इसको दिन के हिसाब से निकाला, फिर महीने और साल का अलग-अलग इसका असेसमेंट किया, जिससे कि पता लगाया जाए कि इसके पीछे क्या कारण है, ये आग जंगलों में क्यों लग रही है, बादल का फटना की संभावनाएं क्यों बन रही हैं। जैसा कि आपको पता है कि वहां पर जो पहाड़ों पर जल विद्युत परियोजनाएं, बड़े-बड़े डैम बनाए गए हैं, विशाल जल राशि है, तापमान अधिक हो रहा है, जैसा कि पिछले डाउन टू अर्थ मैगजीन में आया भी है, हम लोगों ने कई बार डिस्कस भी किया है। तो यह ईरान से चलने वाली गर्म हवाएं यह सीधा गुजरात होते हुए उत्तराखंड पहुंच रही हैं, जिसकी वजह से वह तापमान अधिक होता है और रेट ऑफ एवोपरेशन होता है, और यह 20 से 30 स्क्वायर किलोमीटर एरिया में क्लाउड बर्स्टिंग हो जाती है, एकाएक 100 मिलीमीटर वर्षा हो जाती है। तीन सब घटनाओं का अब पता लगेगा। तो इन्हीं सबको देखते हुए दिन, महीने और साल को अलग-अलग इसका असेसमेंट किया गया। In this an attempt has been made to find out the relationship between cloud condensation nuclear, इसको CCNS कहेंगे, and the occurrence of forest fire. यानी इसमें क्लाउड कंडेंसेशन न्यूक्लियर और जंगल में आग लगने की घटना के बीच संबंध निकालने की कोशिश की गई है। Expert have research that whenever there is a forest fire the concentration of CCNS increase. यानी यह CCNS जब बढ़ेगा तो अपने आप यह जंगल में आग लगने की घटनाएं हो जाती हैं और उसका आकार छोटा हो जाता है। नतीजा बारिश की जमी हुई बूंदें नीचे तेजी से आती हैं और यह कम समय में जोरदार बारिश करा देते हैं। बादल फटने की संभावनाओं से इंकार नहीं किया जा सकता। तो CCNS की संख्या सर्दियों, बर्फ गिरने और कोहरा पड़ने की स्थिति में अलग रहती हैं। बर्फ गिरने पर बेहद यह कम हो जाती हैं। तो water vapour cool and freeze on the very fine particle present in the air. This later from the cloud. Expert said that the source of particulates of air pollution can also be traced in Himalayas, Himalayas and Garhwal region. From how far have they come, यानी यह पता लगाया जा सकता है यह कितनी दूरी से आए हैं। यह हवा में मौजूद अति सूक्ष्म कणों पर जलवाष्प ठंडी होकर जम जाती है और यह आगे चलकर क्या होगा, तापमान अधिक होगा तो बादलों का निर्माण कर देती है। तो इसका भी पता लगाया जा सकता है। तो यहां पर क्लाउड कंडेंसेशन न्यूक्लियर क्या है, तो याद रखिएगा क्लाउड कंडेंसेशन न्यूक्लियर आर इसको C C N S also known as cloud seeds कहते हैं, are small particle typically point two micrometer are 1 by 10 the size of a cloud droplet on which water vapor condenses. They get converted in the form of water after attaining height, या ऊंचाई पर जाकर पानी के रूप में आ जाते हैं। इसी को क्लाउड कंडेंसेशन न्यूक्लियर कहा जाता है, कंडेंसेशन, ध्यान रखेंगे। तो इसी की वजह से यह पता लगाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मंथ के हिसाब से देखिए, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, इस तरह से यह देख रहे हैं ना कैसे कैसे ये फ्लक्चुएट हुआ है। मई जून में देखिए क्या हालत है। तो यहाँ पर ये देखिए ये चिन्ह जो बनाए गए हैं, नेक्स्ट वाले मैप में आपको और आसानी से दिखेगा। देख रहे हैं फायर काउंट, टोटल एफआरपी, इसको कहेंगे फायर रेडिएटिव पावर, और सीसीएनएस कंसंट्रेशन। तो ये इस तरह से आप देख सकते हैं, यह पता किया जा सकता है। और यहाँ पर ये देख रहे हैं पोस्ट मानसून, मानसून के समय में, विंटर के समय में क्या होता है, कम होते जाते हैं। प्री मानसून में भी देखिए, तो ये इन आंकड़ों को देखिएगा तो और आसान हो जाएगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट स्कीम में। आज हम बात करेंगे Saubhagy Yojna की। तो सहज बिजली हर घर योजना was launched on 25 September 2017 with the objective of providing electricity to every village of the country. अब सीधे आपसे पूछ लेगा कि Saubhagy Yojna का संबंध किससे है, तो यह 25 सितंबर 2017 को शुरू की गई। इसमें फ्री में कनेक्शन दिया जाएगा घर घर जाकर। ऐसा नहीं कि आपको कनेक्शन के लिए ऑफिस के चक्कर लगाने पड़ेंगे, खुद जो है कर्मचारी आपके घर में कनेक्शन देने आएंगे। This scheme was brought so that availability of electricity the poor people could be ensured. और the benefit under this scheme has been given according to the 2011 socio economic census. इसके आधार पर अगर उसमें नाम नहीं है तब भी किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए 500 रुपए जमा करने होंगे। उसके लिए भी वो 510 आसान किस्त में दिया जाएगा, यानी 50-50 रुपए की एक किस्त होगी। और there is also a plan to provide solar packs under this scheme, यानी सोलर पैक देने की भी इस स्कीम से का, के साथ मतलब इसमें किया गया है, योजना है, जहां पर बिजली अभी नहीं पहुंच पाई। तो this solar pack is given in those areas where electricity has not come, ये ध्यान रखेंगे। यहां पर बिजली नहीं पहुंच पाई है, वहां सोलर पैक देने की। तो 5 LED bulb and 1 fan are provided in the solar pack. Under the Saubhagya scheme single point wiring, mobile charging point and switches are also provided along with an LED bulb. यानी इस योजना के तहत एक एलईडी बल्ब के साथ single point wiring, mobile charging point and switch आदि भी दिया जाएगा। For this the consumer does not have to pay any money, कोई भी पैसा नहीं देना होगा। The consumer will have to pay a charge according to the amount of electricity he she spend in the house. यह मतलब उनके ऊपर होगा, जितना खर्च करेंगे उस हिसाब से चार्ज देना होगा।
अब बढ़ते हैं दोस्तों various national international personality news में। SHAMBHU NATH SRIVASTAVA appointed as chairman of IFUNA, यानी IFUNA क्या है? Indian Federation of United Nation Association के चेयरमैन बने हैं। उन्होंने मुकुल संगमा का स्थान लिया है। यह मुकुल संगमा मेघालय के पूर्व मुख्यमंत्री थे, तो यह पहले चेयरमैन हुआ करते थे। He was elected unanimously by the IFUNA Executive Committee member in New Delhi on 27 June 2021. Former Union Minister Bijoy Chakraborty वर्तमान में IFUNA की प्रेसिडेंट हैं। इससे पहले स्वर्गीय विजय लक्ष्मी पंडित, स्वर्गीय सावित्री निगम, राजन नेहरू, पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय रामकृष्ण हेगड़े, स्वर्गीय रामनिवास मिर्धा भी प्रेसिडेंट रह चुके हैं। तो IFUNA affiliated with the World Federation of United Nations Association, Geneva has special advisor status in the Economic and Social Council of the United Nations. यानी इसका दर्जा प्राप्त है इसे। It brings people and issues together to promote collective action for a sustainable world. और IFUNA is the only body which represent India in UN forum. एकमात्र निकाय है जो भारत का प्रतिनिधित्व करने वाला यह निकाय है, किसमें? संयुक्त राष्ट्र मंचों में। तो both WFUNA and IFUNA are considered extended branches of the United Nation Organization and try to disseminate the ideals of the United Nations among the people. Formed more than 6 decades ago to promote the objective of the United Nations and its specialized agency. यानी संयुक्त राष्ट्र और इसकी विशेष एजेंसियों के उद्देश्य को बढ़ावा देने के लिए 6 दशक से अधिक समय पहले गठित IFUNA एक गैर सरकारी स्वैच्छिक गैर लाभकारी संगठन है जो अंतर्राष्ट्रीय शांति और समझौते के लिए कार्य कर रहा है। नेक्स्ट अपॉइंटमेंट है Joseph Biden appointed Shalina D Kumar as federal judge, इनको बनाया गया है, भारतीय मूल की हैं। The name of another Indian जज has been included in the list of जजेस of US president Joseph Biden. President nominated Shalina D Kumar as a federal जज ऑफ मिशिगन। मिशिगन प्रांत है, याद रखना, मिशिगन यूनिवर्सिटी है, ध्यान रखेंगे। सुपीरियर ह्यूरन मिशिगन जो है झील का भी नाम है। Shalina is not only the first Indian to become a federal जज of Michigan, but she is also the first Asian to have reach this position.
Shalina has good knowledge of both civil and criminal matter, यानी सिविल और क्रिमिनल मैटर दोनों देखती हैं। 2007 में ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ मिशिगन में Oakland County six circuit court में सेवा यह दे रही हैं और 2018 में मिशिगन सुप्रीम कोर्ट ने इसी कोर्ट का इन्हें मुख्य न्यायाधीश भी नियुक्त किया था। और 1993 में मिशिगन विश्वविद्यालय से इन्होंने ग्रेजुएट किया था। 1996 में इन्होंने University of Detroit Mercy School of Law से स्टडी किया था। अब बढ़ते हैं दोस्तों पुस्तकें और पुरस्कारों में। इसमें हमने 10 महत्वपूर्ण पुस्तकों को लिया है और मिक्स कर दिया है, इसमें मतलब पुराने नए करंट में, तो इस तरह से कभी-कभी इस तरह के भी आ जाते हैं, तो इस तरह के भी याद रखिएगा। तो जैसे रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, ये सब तुलसीदास की हैं रचना। कामायनी, आंसू, इसको आंसू कर लीजिए, A N S H U, बहुत ही फेमस इनकी रचना थी। चंद्रगुप्त, अजात शत्रु, यह जयशंकर प्रसाद की। Caste challenge in India Babu Jagjivan Ram की, सबसे ज्यादा कैबिनेट मंत्री रहे थे, 32 वर्ष तक कैबिनेट मंत्री रहे थे। Freedom behind bar, Kiran Bedi का नाम तो सुना ही होगा, पहली महिला आईपीएस अधिकारी। इनकी और भी बुक हैं, what went wrong, I dare, यह सब किरण बेदी की ही पुस्तक रही हैं। India wins freedom, Maulana Abul Kalam Azad, पहले शिक्षा मंत्री, और जजमेंट कुलदीप नैयर की है। Prison diary Jayaprakash Narayan, life divine Aurobindo Ghosh, unhappy India Punjab Kesari Lala Lajpat Rai की है। साइमन गो बैक का नारा दिया था और उसी में इनको लाठी लगी थी जिसकी वजह से इनकी मृत्यु हो गई थी। तो इन्होंने कहा था कि अंग्रेजों ने को कहा कि हमारे शरीर पर पड़ी लाठी अंग्रेजों के ताबूत की कील सिद्ध होगी। एग्जाम वॉरियर हमारे देश के प्रधानमंत्री की पुस्तक है। अब बढ़ते हैं दोस्तों स्पोर्ट न्यूज में। 12 year old Abhimanyu Mishra becomes youngest grand master in chess history. सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं अभिमन्यु मिश्रा, भारतीय मूल के हैं, अमेरिका में रह रहे हैं, सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। यह न्यू जर्सी में रहने वाले 12 साल 4 महीना 25 दिन इनकी, यानी 12 ईयर 4 मंथ्स 25 डेज इनकी एज है। रूस के सर्गेई करजाकिन का 12 ईयर 7 मंथ, याद रखेंगे, यह जो है 2002 में, वर्ष 2002, इसको ठीक कर लीजिएगा यहाँ इसको ब्रैकेट में, 2002 का, यानी 2002 के बाद यह रिकॉर्ड इन्होंने ही तोड़ा है। 2002 के बाद यानी 19 साल का पुराना रिकॉर्ड तोड़ा है। और Abhimanyu achieve this feat by defeating grand master Leon of India in Budapest on Wednesday. इसी बुधवार को ग्रैंड मास्टर लियोन को, भारत के लियोन को हराकर यह उपलब्धि अपने नाम। तो इस तरह से earlier in November 2019 Abhimanyu only 10 year old थे and 9 month and 3 days year old थे, became the youngest international master in the world. और then he broke India's record of R Praggnanandhaa. Praggnanandhaa का 10 ईयर 9 मंथ था, इनका जो है मतलब 20 दिन था और ये मात्र 3 दिन, यही अंतर रहा है। इस तरह से रिकॉर्ड तोड़ दिया। और to become a grand master 100 ELO point होने चाहिए, जो कि इन्होंने पूरा कर दिया था। ये भी पॉइंट याद रखेंगे। अब इंपॉर्टेंट डेज में दोस्तों आज कई दिवस है, राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस है, आज जो है चार्टर्ड अकाउंटेंट डे भी है नेशनल, और नेशनल डॉक्टर डे भी है। तो यह काफी बार एग्जाम में आया है, इसीलिए हमने इसको उठाया है। तो नेशनल डॉक्टर डे हर साल 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि इस बार कोरोना नामक महामारी में सबसे महत्वपूर्ण वॉरियर के रूप में उभर करके आए, हजारों की संख्या में हमारे डॉक्टर शहीद हुए इस महामारी से लड़ते लड़ते, और उन्होंने अपने जान की परवाह किए बगैर हमारे देश की सेवा की। तो this year the theme of National Doctors Day has been linked to the corona virus, building a fairer healthier world. यही इस बार का थीम रखा गया है और पहली बार 1991 में इसे मनाया गया था। 1 जुलाई को महान चिकित्सक विधान चंद्र राय, इनको भारत रत्न भी मिला है, पश्चिम बंगाल के सेकंड चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं। और देखिए कि आज ही इनकी जन्मतिथि भी है, पुण्यतिथि दोनों आज ही के दिन, यानी आज ही के दिन पैदा हुए थे, आज ही के दिन की मृत्यु हुई थी, तो उन्हीं की याद में यह सेलिब्रेट किया जाता है। इन्हें 1961 में भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। बीसी राय राष्ट्रीय पुरस्कार भी केंद्र सरकार ने उन्हीं की स्मृति में शुरू किया है। सबसे महत्वपूर्ण जो है यह पुरस्कार माना जाता है चिकित्सा के क्षेत्र का। और 1928 में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के गठन और मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया की स्थापना में भी इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अब बढ़ते हैं, let us talk about some important fact में न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बहुत सारे चेंजेज आए हैं, क्योंकि 1986 के बाद 1992 में थोड़ा बहुत आमूल चूल इसमें जो है संशोधन किया गया, अमेंडमेंट किया गया, लेकिन एक तरह से कह सकते हैं कि उसके बाद यही पॉलिसी आई है। तो इसमें जो है 29 जुलाई 2020 को यह घोषित की गई थी। 1986 में जारी हुई शिक्षा नीति के बाद भारत की शिक्षा नीति में यह पहला नया परिवर्तन है। और this policy was based on the report of the committee headed by space scientist K Kasturirangan. तो ये भी याद रखना किसकी अध्यक्षता वाली रिपोर्ट थी। और अब इसके जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं कि under the new education policy 2020 a target has been set to bring the gross enrolment ratio, यानी 100% तक नामांकन को जो है लक्ष्य रखा गया है। Under the new education policy a target of 6% of GDP, यानी कुल जीडीपी में शिक्षा का जो रखा जाएगा 6% हिस्सा रखा जाएगा। और name of ministry of human resource management का नाम अब बदल के शिक्षा मंत्रालय ही कर दिया गया है। In education up to grade 5 emphasis has been laid on adopting mother tongue Local or regional language as the medium of instruction. Along with this, it has been recommended to give priority to mother tongue for a grade 8 and higher education. यानी पांचवी कक्षा तक की शिक्षा में मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा को शिक्षा के माध्यम के रूप में अपनाने पर बल दिया गया है। और single regulator named Indian Council of Higher Education has been envisaged for higher education institution across the country. और the new education policy purpose 5 plus 3 plus 3 plus 4 design. अब ये 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 है क्या? 3 ईयर टू 18 ईयर तक। तो इसमें ध्यान रखिएगा कि 5 वर्ष का यानी 5 प्लस 3, तो 5 में क्या होगा, 3 साल का pre primary school and grade 1 2 इस तरह से, तो 5 साल इसमें हो जाएगा। फिर मिडिल और अपर प्राइमरी, यह क्लास 6 7 8 3 हो गया 3। फिर जो है 4 ईयर का 9 टेंथ 11 12, तो 5 3 प्लस 3, ये ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से जो है इसको बनाया गया है वोकेशनल एजुकेशन। तो अब जैसे 3, अब 3 4 5, वो जो अनदर थे यानी 5 3 प्लस 3, तो इस तरह से ये ध्यान रखेंगे। तो ये 3 में क्या होगा, 4 3 4 5 क्लास, और इसमें क्या होगा 6 7 8 क्लास, ये ध्यान रखेंगे। और प्लस 4 क्या है, ये है, तो यह जो है ध्यान रखेंगे। तो यह वोकेशनल एजुकेशन इसमें दी जाएगी, व्यावसायिक शिक्षा की बात की जा रही है। Keeping in mind the globe goal of holistic development of the student, changes will be made in class 10 and 12, यानी 10 और 12 की परीक्षाओं में बदलाव किया जाएगा। इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न किए जाएंगे। और नेशनल असेसमेंट सेंटर नेम इसको परख नाम दिया जा रहा है, तो इसकी भी स्थापना की जाएगी। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी को भी जोड़ा जाएगा। और 2030 तक न्यूनतम डिग्री जो पढ़ाएंगे शिक्षक को भी चेंज होना पड़ेगा। ये नहीं है कि सिर्फ बच्चों की शिक्षा में परिवर्तन, शिक्षक भी अब जो है बहुत ही महत्वपूर्ण 4 वर्षीय एकीकृत बीए डिग्री धारक होना अनिवार्य है। और एमफिल को समाप्त किया जाएगा हायर एजुकेशन में। अब आते हैं आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में है गौरव सिंह, शशांक द्विवेदी, एकता, रेणुबाला, मनु शर्मा, सतीश कुमार, मिली, अंकिता राठौर, विवेक यादव, नाइम अंसारी, आदिति, अरविंद सिंह ने कहा है न्यूज में धार। एकदम सही आप कह रहे हैं, धार डिस्ट्रिक्ट में ही है पीथमपुर, लेकिन पीथमपुर एक तरह से देखा जाए तो धार और इंदौर के बीच में ही है, इंदौर से 24 किलोमीटर मात्र दूर है, ध्यान रखेंगे। तो ये इंदौर से रखिएगा उसको, डिस्ट्रिक्ट धार में ही होगा, आप सही कह रहे हैं। अदिति और मधु आशुतोष, मोहम्मद हसन, सूरज उपाध्याय, इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिया है। आशा करता हूं कि आज और ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। अब बढ़ते हैं आप लोगों का जो प्रश्न है, आज पहला प्रश्न है, recently in which Indian state has the practice of Darbar move been abolished. समाप्त कर दिया गया किसमें? Jammu Kashmir, Maharashtra, Andhra Pradesh, Assam. And next question है, which state has been declared a Disturbed area for 6 more month under the Armed Force Act AFSPA, यानी अशांत क्षेत्र फिर से 6 महीने के लिए घोषित कर दिया, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा और अरुणाचल प्रदेश। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has rank as the 10th best country in the global cyber security index 2020 by ITU? Brazil, Estonia, UK and Bharat. Next question है, which country had developed the Kit 300 technology that makes its soldiers virtually invisible? Canada, Jordan, Israel, South Korea. Next question है, when was the Sahaj Bijli Har Ghar Yojana, Saubhagya Yojana कब शुरू की गई थी? 1916, 17, 2018 या 2019? नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the chairman of Indian Federation of United Nation Association? T S Tirumurti, Syed Akbaruddin, SHAMBHU NATH SRIVASTAVA या शंभू सिंह? नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the book Caste Challenge in India? Mahatma Gandhi, doctor Bhimrao Ambedkar, Jagjivan Ram या none of these. Next question है, recently 12 year old Indian origin chess player Abhimanyu Mishra became the world's youngest grandmaster. Which country citizenship does he hold? यानी किस देश की नागरिकता इन्हें प्राप्त है? ब्रिटेन, रूस, अमेरिका, जर्मनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is National Doctor Day celebrated? 1 जून, 1 जुलाई, 1 सितंबर या 1 अक्टूबर? एंड लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसे जरूर आप लोग सॉल्व करिएगा। With reference to the new national education policy, which of the following statement is false? निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लेकर? The name of Ministry of Human Resource Management has been change to Ministry of Education. पहला, under the new education policy a target of 6% of GDP has been set for public expenditure on the education sector. This policy was based on the report of the committee headed by space scientist K. Sivan, and under the new education policy MPhil program has been terminated. तो इनमें से आपको असत्य कथन को बताना है। तो इस तरह से आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा, और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। लाइक जरूर करें, कमेंट करें और शेयर सब्सक्राइब भी करें, अपने दोस्तों को भी बताएं। थैंक यू दोस्तों।